सेबी ने कुछ महीनों पहले पीएमएस के बारे में जो मेजर रूल्स थे उनमें चेंजेस किए। पहले पीएमएस में कम से कम 25 लाख का जो निवेश होता था उतना करना जरूरी था। अब ये अमाउंट सेबी ने बढ़ाकर 50 लाख कर दिया। तो जो निवेशक है जो 25 और 50 के बीच में, उन लोगों की डिमांड के हिसाब से एक कैटेगरी जो है म्यूचुअल फंड की, वहां पे एक काफी हलचल देखने को मिलती है और वो है focused equity fund. देखिए, मैंने पहले एक वीडियो बनाया है कि जिसकी मैं लिंक इस वीडियो के साथ ऊपर आपको दे रहा हूं कि जहां पे मैंने फोकस कैटेगरी क्या होती है उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाया है, तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये फोकस कैटेगरी होती क्या है। तो आज हम लोग एक ऐसे ही फोकस फंड का रिव्यू करेंगे। फंड का नाम है SBI focus equity fund. तो इस रिव्यू में हम लोग पहले तो देखेंगे कि फोकस कैटेगरी के बेनिफिट क्या है, फोकस कैटेगरी क्या है, उसके बाद इस कैटेगरी में कितनी स्कीम्स है, एयूएम कितना है, कितने जो है वो फोलियोज है। उसके बाद हम लोग इस फंड की बेसिक जानकारी लेंगे, जैसे कि फंड के मैनेजर कौन है, फंड के फैक्ट्स देखेंगे। उसके बाद हम लोग इस फंड के 1, 3, 5 साल के जो रिटर्न्स है वो देखेंगे। उन रिटर्न्स के साथ ही हम लोग इस कैटेगरी के बाकी जो फंड्स है उनके भी रिटर्न्स देखेंगे और कंपेयर करेंगे। साथ ही में हम लोग इस फंड के और इसके कैटेगरी के बाकी जो फंड्स हैं उनके रिस्क रेशियोज भी देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि इस फंड में गए 3 महीने में क्या नया शेयर्स को ऐड किया गया या फिर किन जो शेयर्स थे या किन कंपनीज को कंप्लीटली बाहर निकाला गया। साथ ही में हम लोग देखेंगे कि किन प्रकार के निवेशकों के लिए ये फंड या इस कैटेगरी का फंड सही रहेगा। तो चलिए देखते हैं कि ये फंड फोकस फंड कैटेगरी कैसी है। सो फोकस फंड क्या होता है कि जैसे इसका नाम है कि मैक्सिमम आप 30 कंपनीज के शेयर में ही निवेश कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एडवांटेज क्या होता है कि Fund Manager को मार्केट कैपिटलाइजेशन का, सेक्टर का कोई भी यहाँ पे लिमिटेशन नहीं है, वो across the sector, across the market capitalization निवेश कर सकता है। यहां पे कैसे होता है कि जब जिस फोकस फंड में खाली 30 शेयर्स पे फंड मैनेजर को फोकस करना है तो स्टॉक्स मैनेजमेंट जो है वो एक थोड़ा आसान भी हो जाता है। दूसरा क्या होता है कि फंड मैनेजर को एक खुद का जो है, जो उनका जो सिलेक्टेड स्क्रिप्ट है या सिलेक्टेड सेक्टर्स है वहां पे उनको यहाँ पे एक्सपोजर लेना एक उनके लिए पॉसिबल हो जाता है। Fund Manager या एएमसीज अपने आउटलुक के हिसाब से ऐसे फंड में एक फ्रीडम के साथ निवेश कर सकते हैं। फोकस कैटेगरी देखा जाए तो ये मल्टी कैप कैटेगरी के करीब करीब आती है, क्योंकि यहाँ पे कैपिटलाइजेशन का रिस्ट्रिक्शन कुछ नहीं है। देखिए कि जैसे यहाँ पे focused है और 30 का ज्यादा से ज्यादा 30 शेयर में ही निवेश कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्या होता है कि ये फंड बाकी मार्केट के हिस्सा के कंपेयर टू आउट परफॉर्म भी कर सकते या करने के चांसेस भी ज्यादा होते हैं। लेकिन सेम टाइम सिंस यहाँ पे क्या हो रहा है कि फोकस खाली 30 कंपनीज पे है, तो डाइवर्सिफिकेशन जो नॉर्मल एक फंड जो होता है कि नॉर्मल इक्विटी फंड जो है, डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड, वहां पे निवेश जो है वो करीब करीब 50 या 55 शेयर्स में हो जाता है। लेकिन यहाँ पे लिमिटेशन की वजह से यहाँ पे 30 का ही लिमिट है, तो यहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन कम होता है। तो यहाँ पे रिस्क और रिवॉर्ड जो है वो दोनों थोड़ा रेशियो जो वो हायर साइड है, तो आपको हाई रिस्क है लेकिन आपको हाई रिवॉर्ड्स भी ऐसे कैटेगरी के फंड में मिल सकते हैं। इस कैटेगरी में टोटल एज ऑन 30 सितंबर 24 स्कीम्स हैं, 37,53,000 के ऊपर जो है नंबर ऑफ फोलियोज है और एयूएम जो है वो 52,810 करोड़ के ऊपर है। यह फंड के Fund Manager के बारे में जान लेते हैं। मिस्टर आर श्रीनिवासन जो है इस फंड के Fund Manager है। इनको लगभग 26 साल से ऊपर का जो है फाइनेंशियल मार्केट का एक्सपीरियंस है और इस फंड को वो मई 2009 से मैनेज कर रहे हैं। श्रीनिवासन जो बाकी फंड देखते हैं यहाँ पे उन फंड का भी मैंने एयूएम दिया हुआ है, 1 और 3 और 5 साल के रिटर्न्स दिए। लेकिन यहाँ पे रिटर्न कंपेयर मत करना, क्योंकि क्या होता है कि ये जो 3 स्कीम मैनेज कर रहे हैं हर स्कीम का कैटेगरी अलग है, तो आप straight 1 to 1 return compare नहीं कर सकते। फंड का ऑब्जेक्टिव लॉन्ग टर्म में कैपिटल ग्रोथ करना है कि जो किसी भी नॉर्मली एक इक्विटी फंड का होता है। साथ ही इस फंड का जो ये फंड जो है वो कम से कम 80 to 100% equity में निवेश कर सकता है या 0 to 20% डेप्ट और डेप्ट रिलेटेड प्रोडक्ट में निवेश करता है। इस फंड के फैक्ट जान लेते हैं। असेट अंडर मैनेजर 10,000 करोड़ से ऊपर के है as on 30 September. Date of inception 17 सितंबर 2004 का है। बेंचमार्क इंडेक्स BSE 500 है। कैटेगरी फोकस, मिनिमम लमसम आज 5,000 कर सकते हैं। डिविडेंड और ग्रोथ दोनों ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पे अगर आप एक साल के अंदर आपका आपकी निवेश निकालते हो तो यहाँ पे आपको 1% का एग्जिट लोड देना पड़ेगा। असेट एलोकेशन देख लेते, 95.48% इक्विटी में, 56.43% लार्ज कैप में, 22.05% मिड कैप में, 3.63% जो है वो स्मॉल कैप में है। और डेप्ट और बाकी जो इंस्ट्रूमेंट है उनमें 4.5 डेप्ट या कैश पकड़ लीजिए उनमें 4.52। तो यहाँ पे अगर आप लोग ठीक से देखो तो आपको पता चल जाएगा कि लार्ज कैप का परसेंट जो है वो 50% से ज्यादा है, मिड कैप है और उसमें स्मॉल कैप है। तो एक आइडियल एसेट एलोकेशन मुझे यहाँ पे इक्विटी में दिख रहा है, क्योंकि उनका परसेंट लार्ज कैप में ज्यादा है, उनको सिलेक्टेड जो है वो 22% जो है वो मिड कैप में, और एक स्मॉल सेक्टर सेक्शन ये जो परसेंट है करीब करीब 3% वो उनका जो है वो स्मॉल कैप में है। पोर्टफोलियो देख लेते, एज ऑफ 31 2020 ये पोर्टफोलियो टॉप 10 कंपनीज में उनका जो निवेश है वो 50.89% है। आप यहाँ पे स्क्रीन पॉज करके ये पूरा पोर्टफोलियो ठीक से पढ़ सकते हैं। सेक्टर के लिए भी आप स्क्रीन पॉज करके ठीक से पढ़ लेना। सबसे ज्यादा जो उनका निवेश है वो है उनका बैंक पे, और जो सबसे कम अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे होटल रिसोर्ट और ये जो सेक्टर है इनके ऊपर यहाँ पे इनका सबसे कम जो है वो एक्सपोजर है। लास्ट 3 महीने में देखा जाए तो इन्होंने अपने फंड में रिलायंस इंडस्ट्रीज को ऐड किया है और इसका एलोकेशन 3.85% है, और दूसरा ICICI insurance को ऐड किया है, उसका एलोकेशन जो है 1.38% है। लास्ट 3 महीने में जुलाई, अगस्त और सितंबर, इन 3 महीने में जिन शेयर्स को या जिन कंपनीज के शेयर्स को इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में से बाहर किया है उनमें HDFC bank जिनका पहले एलोकेशन था 7.49%, बजाज फाइनेंस 7.27% था, State Bank of India, Procter and Gamble और भारती एयरटेल। तो यहाँ पे भी आप पॉज करके ये सेक्टर्स, ये एलोकेशन आप लोग देख सकते हैं। एक दफे HDFC का ये 7.4% जो एलोकेशन था ये इनका टॉप एलोकेटेड एलोकेशन में से एक था। परफॉर्मेंस विद पीयर कंपैरिजन कर लेते। यहाँ पे 1, 3 और 5 साल के जो है मैंने आपको यहाँ पे रिटर्न्स दिए हुए, साथ ही मैं आपको AUM दिया हुआ है। यहाँ पे मुझे मेरे लिए एक्चुअली थोड़ा अगर आप लोग कंपेयर करें तो पता चल जाएगा कि इनका AUM से वैसे काफी डिसेंट और है, लेकिन थोड़ा ऊपर की तरफ भी दिख रहा है। लेकिन सिंस इन्होंने ये 500 है, इनका बेंचमार्क अगर आप देखेंगे तो BSE 500 जो बेंचमार्क है, इसका मतलब ये AUM जो 10,000 करोड़ का है वो भी लार्ज AUM में नहीं आता है यहाँ पे, क्योंकि आप अगर देखेंगे कंपेयर करेंगे तो आपको लगेगा कि 10,000 करोड़ से ये इस स्कीम का AUM है तो ये इनका AUM size बहुत ज्यादा है क्या? तो नहीं, मेरे हिसाब से ज्यादा नहीं है, क्योंकि इनका बेंचमार्क जो है वो टॉप 500 कंपनीज है, BSE 500 इनका बेंचमार्क है। तो यहाँ पे मैंने BSE 500 और निफ्टी 500 दोनों का 1, 3 और 5 साल के जो रिटर्न है वो मैंने यहाँ पे आपको दिखाए हुए हैं। इम्पैक्ट रेशियो, इंपॉर्टेंट रेशियोज अगर देखा जाए तो यहाँ पे भी मैंने इस फंड का और इस कैटेगरी के जो बाकी फंड है उनका जो है मैंने रेशियोज दिए हुए। इस फंड का अगर देखा जाए standard deviation 20.51, Sharpe ratio 0.16, Sortino 0.18, beta 0.87। देखिए यहाँ पे मुझे इस फंड का जो बीटा है वो काफी अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि बीटा जितना एक से कम हो उतना अच्छा होता है। अल्फा भी अच्छा है 3.03%, आर स्क्वायर 0.84%। तो अगर आप ये रेशियोज क्या है वो समझते हैं तो आपको ये डेटा ज्यादा मायने रखेगा। लेकिन एक बात कभी भी ख्याल में रखना कि रेशियोज जो है रिस्क रेशियो, ये स्टैंड अलोन कोई मायने नहीं रखते अनलेस एंड अनटिल आप इन रेशियो को दूसरे स्कीम से या फिर बेंचमार्क के रेशियो के साथ कंपेयर ना करो। तो यहाँ पे देखिए इस फंड का जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो 20.15% है और इस बेंचमार्क इंडेक्स का जो है वो 21.56 है। मतलब क्या होगा कि जो रिटर्न्स है बेंचमार्क में जो वेरी हो रहे उससे इस फंड में जो है वो कम वेरी हो रहे हैं। किन लोगों को इस फंड में निवेश करना चाहिए? तो देखो, जिन लोगों को रिस्क टॉलरेंस लेवल हाई उन लोगों के लिए फंड ठीक है। जो लोग लॉन्ग टर्म में इन्फ्लेशन को बीट करने वाले रिटर्न की अपेक्षा रखते हैं उनके लिए ये निवेश ठीक रहेगा इस फंड में या इस कैटेगरी के फंड में। जो निवेशक 7 साल से ऊपर के लिए निवेश कर रहे हैं उनके लिए इस फंड में निवेश ठीक रहेगा। जो निवेशक है जो अगर एक PMS product की तरफ फंड देख रहे हैं तो उनके लिए भी ऐसी कैटेगरी के फंड में निवेश करना ठीक रहेगा। मुझे लगता है कि आज मैंने आपको इस वीडियो में इस फंड की काफी जानकारी दी है और अगर आप इस फंड में निवेश आपका पहले से है तो आपको ये भी पता चल गया जाएगा कि आपकी निवेश किस हालत में है। अगर आपकी निवेश नहीं और आप करना चाहते हैं तो भी आपको ये जो वीडियो देख के आपको पूरी एक जानकारी मिल जाएगी कि इस फंड के फंड फैक्ट्स क्या क्या है। तो अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं और आपने अभी तक निवेश नहीं किया है तो आज अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन जरूर दबा देना, क्योंकि जब भी आप बेल आइकॉन दबाते हो तो मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करता हूं तो आपको उस वीडियो का एक अलर्ट मिल जाता है, तो आपको पता चल जाता है और फिर आपको वीडियो मिस नहीं कर पाते। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी दोस्त और आपके किसी रिलेटिव के लिए भी काम में आ सकता है या उनके लिए भी इस वीडियो को देखना जरूरी है या फिर ऐसे चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। साथ ही में अगर आपको किसी और वीडियो और किसी और स्कीम के बारे में एक रिव्यू चाहिए तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में आपकी डिमांड पोस्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि उस स्कीम के बारे में भी एक ऐसा ही जो रिव्यू है वो आपके सामने पेश करूं। आपके कुछ सवाल हो आप कमेंट जरूर करना। Thank you very much.